वेलकम तो मैं शैनल ऑप्रमेटरी सेल्यूशन तो गैस आज हम बात करने वाले हैं मॉक्सी टोल डी आई ड्रॉप के बारे में बिसे कलिए हम जाने हैं कि किन किन कंडिशन में हम क्या है पेशेंट को यह प्रेस्क्राइब कराते हैं तो मॉक्सी टोल डी जिसमें हमारा 5 ml ड्र होती है मॉक्सी टी ऐड्रॉफ डॉक्टर के बच्छी स dato जिसमें आखों में ब्सक्राईर इंफेक्शन की देते हैं में जिसमें हमप्र कर आती हैं तो पिएक्ट कराते हैं इसलSu सबाता प्रॉब करके हैं अ sch01 घ्रेल यह एम मोक्सी बंसे इसल्ट को after cataract surgery भी यह drop क्या है प्रेस्क्राइब कराते हैं after cataract surgery starting में जो हमें पेशेंट का डोस रखना होता है वो हर दो घंटे पर देनी होती है मिक्स्टोस देते हैं हम moxifloxacin जैसे इसमें और dexamethasone एक हमारा एंटिवाटिक एंट हमारा इस्ट्रोइड तो चलिएगा इसके बारे में आगे जाल लेते हैं और दूसरा कोवी मैडिशन आप अपने बिदाव डॉक्टर के सजेशन से नहीं ले आप्टर डॉक्टर सजे हैं और क athlet यूज्ट करने से पहला एच्षे से हमें еньको वाश करना है हैं और हम आफ्टर यूज्ट करने के बाद भी हमें को वाश्क करना है ध्यान हुआ कभी भी खود इसकार बन सकता है तो बात घरते हैं मॉक्षी इंफॉक्षिन के लाजbait जिसको हम बोलते हैं तूर चली एफ लीज़ ने होते हैं तो इसका जो मागनिफेक्चर डेट है वो September 2022 है and expiry date इसका August 2024 है means इसका 2 year का क्या है पूरा time duration है and इसका जो प्राइज है वो 95 रुपेज की आपको इड्रॉप कहीं से मिल जाती है ध्यान रहेगे इसमें स्ट्रॉइड है तो बिदा डॉक्टर के consultations आपको इड्रॉप बिल्कुल भी नहीं लेनी है and अब हम आगे बात करते हैं इसका side effect की तो normally आपको क्या है blur vision हो सकता अगर आपको blur vision होता है and आपको बहुत जादा irritation होता है वामिटिंग फील होती है तो अपने डॉक्टर से एक बार consult जरूर कीजिएगा अगर प्रेगनेंसी की condition में इसको बिल्कुल नहीं लेना breastfeeding में इसको नहीं लेना एक बार डॉक्टर से consult करना so guys thank you so much for the watching video like and subscribe